Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की सोशल साइंस एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ International Organization की सीरीज में एक और महत्वपूर्ण जानकारी जो कि है TRAFFIC के बारे में। अब ये TRAFFIC होता क्या है? क्या जो सड़कों पर गाड़ियों का जाम लग जाता है उसे हम TRAFFIC कहते हैं? जी हाँ, TRAFFIC तो उसको कहते हैं, लेकिन ये वो वाला TRAFFIC नहीं है। अब ये कौन सा TRAFFIC है तो जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। और शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स पर क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ अवेलेबल हैं। सीबीएसई के अलावा MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन, जो कि हम जानने वाले हैं एक संस्थान, एक संगठन TRAFFIC के बारे में। तो TRAFFIC क्या है? एक इंस्टीट्यूशन से एक Organization है, ठीक है। जो रोड पर TRAFFIC लगता है उसकी बात हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब ये संस्थान या इंस्टीट्यूशन के रूप में कैसे काम करता है इसको जानते हैं। तो सबसे पहले इसका हम पूरा नाम जान लेते हैं, आधी कहानी तो वहीं हल हो जाएगी अपनी। देखें तो इसका नाम क्या है? इसका पूरा नाम है traderecordanalysis of flora and fauna in commerce. जी हाँ, वन्य जीव व्यापार निगरानी नेटवर्क है ये। जितने भी वन्य जीव हैं, ठीक है, वनस्पति है, क्या उनका गलत तरीके से प्रयोग तो नहीं हो रहा, गलत तरीके से उनका ट्रेड यानी कि व्यापार तो नहीं हो रहा, उन सब पर निगरानी रखने का काम किसका होता है? TRAFFIC का होता है। क्योंकि TRAFFIC वन्यजीव व्यापार निगरानी नेटवर्क एक अग्रणी गैर सरकारी संगठन है। कैसा है? गैर सरकारी संगठन है, नॉन गवर्नमेंट Organization है, जो जैव विविधता संरक्षण और सतत विकास के संदर्भ में वन्य जीव व्यापार के क्षेत्र में काम कर रहा है। किन क्षेत्रों में? दो क्षेत्रों में मुख्य रूप से। वो दो क्षेत्र कौन-कौन से हैं? एक है जैव विविधता संरक्षण और दूसरा है आपका सतत विकास।
अब जैव विविधता क्या होती है? जैव विविधता यानी कि बायोडायवर्सिटी क्या होती है, बताइए जल्दी से। बायोडायवर्सिटी ये तो सभी को पता होगा, यानी कि जिस क्षेत्र में बहुत सारे प्राणी वनस्पति रहते हैं, ठीक है, हर प्रकार की वनस्पति जहां पर पाई जाती हो और पर्याप्त मात्रा में पाई जाती हो, एक क्षेत्र में कितनी वनस्पति पाई जानी चाहिए उस अनुपात में अगर उस क्षेत्र में वनस्पति यानी कि पेड़ पौधे और उनके साथ साथ वन्य प्राणी यानी कि जंगली जानवर भी पाए जाते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है कि वो क्षेत्र जैव विविधता क्षेत्र है, जैव विविधता से संपन्न है। ठीक है, तो ये किस क्षेत्र में काम करता है? जैव विविधता संरक्षण के क्षेत्र में काम करता है और साथ ही साथ सतत विकास। अब सतत विकास क्या होता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट बताइए क्या होता है, बताइए जल्दी से, सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट या सतत विकास का कंसेप्ट वो है कि जो वर्तमान में मौजूद नेचुरल रिसोर्सेज हैं, प्राकृतिक संसाधन हैं, उनका उपयोग कुछ इस तरीके से किया जाए कि हमारी आगे आने वाली जो जनरेशन है उसके लिए भी वो संसाधन, वो रिसोर्सेज बचे रहें, यानी कि वर्तमान में उनका उपयोग उचित तरीके से किया जाए, साथ ही साथ आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए भी इस संसाधनों को सुरक्षित रखा जाए ताकि हमेशा विकास बना रहे, हमेशा डेवलपमेंट होता रहे। ऑलराइट, सस्टेनेबल डेवलपमेंट या सतत विकास किसे कहा जाता है, ये बात आ गई समझ में। तो TRAFFIC किन क्षेत्रों में काम करता है? जैव विविधता संरक्षण और सतत विकास के संदर्भ में वन्य जीव व्यापार के क्षेत्र में कार्य कर रहा है। अब जब अगर जैव विविधता संरक्षण को बनाए रखेगा, सतत विकास को बनाए रखेगा TRAFFIC, यानी कि जितने भी वन्य जीव, वन्य जीव हैं और जितनी भी वनस्पति है उसका संरक्षण किया जा सकेगा, क्योंकि उनका गलत तरीके से व्यापार होने से रोक रहा है TRAFFIC. क्लियर? अब देखो, यह विश्व वन्य जीव कोष यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी कि आई यू सी एन का एक संयुक्त कार्यक्रम है। तो TRAFFIC कार्यक्रम किसने चालू किया था? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ प्लस आई यू सी एन ने किया था। आई यू सी एन या अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ क्या काम करता है? आई यू सी एन जल्दी बताओ। जो भी संकटग्रस्त प्रजाति है, चाहे वो वनस्पतियों की हो चाहे वो प्राणियों की हो, उनकी सूची जारी करता है और उनके संरक्षण का काम करता है आई यू सी एन। आपने रेड डेटा लिस्ट का नाम तो सुना होगा। अब रेड डेटा लिस्ट कौन जारी करता है? आई यू सी एन ही जारी करता है। रेड डेटा लिस्ट में क्या लिखा होता है? उन सारे प्राणी और वनस्पतियों की सूची होती है जो संकटग्रस्त हैं, जो कुछ समय बाद हमारी पृथ्वी से विलुप्त हो जाएंगे, फिर कभी देखने को नहीं मिलेंगे। तो उनके संरक्षण का काम किसके द्वारा किया जा रहा है? आईयूसीएन के द्वारा। तो डब्ल्यूडब्ल्यूएफ और आईयूसीएन ने मिला करके TRAFFIC का निर्माण किया है। आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का संयुक्त कार्यक्रम ज्वाइंट प्रोग्राम है TRAFFIC. ऑलराइट, अब इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 1976 में हुई और इसका मुख्यालय कहाँ है? कैम्ब्रिज इंग्लैंड में इसका मुख्यालय है। क्लियर, ये हो गई इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन। अब है इसका प्रशासन, इसका एडमिनिस्ट्रेशन कैसे होता है। तो TRAFFIC का प्रशासन TRAFFIC समिति द्वारा चलाया जाता है और यह एक परिचालन समूह है जो कि TRAFFIC के सहयोगी संगठनों डब्ल्यूडब्ल्यूएफ और आईयूसीएन के सदस्यों से मिलकर बना है। TRAFFIC के एडमिनिस्ट्रेशन में कौन-कौन शामिल होता है? TRAFFIC के एडमिनिस्ट्रेशन में डब्ल्यूडब्ल्यूएफ और आईयूसीएन के सदस्य होते हैं। ऑलराइट, फिर क्या है? TRAFFIC जो है लुप्तप्राय वन्य जीव जंतु और वनस्पति पर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अभिसमय के सचिवालय के साथ मिलकर काम करता है। बेसिकली किस पर काम करता है TRAFFIC? कि एक तो गलत तरीके से वन्य जीवों का व्यापार ना हो पाए, दूसरा वे वन्य प्राणी जो लुप्त होने की कगार पर हैं यानी कि खत्म होने की कगार पर हैं, उनको संरक्षण दिया जाए। और इसके स्टाफ में विविध पृष्ठभूमि से विशेषज्ञ शामिल होते हैं, यानी कि अलग-अलग बैकग्राउंड से स्पेशलिस्ट व्यक्ति शामिल होते हैं, जैसे जीव विज्ञानी, संरक्षण विज्ञानी, अकादमिक, शोधकर्ता, संचारकर्ता और अन्वेषक आदि आदि, ये सब इसमें शामिल होते हैं इसके स्टाफ में। अब इसके काम क्या है, TRAFFIC के कार्य क्या है? तो अपनी स्थापना से ही इसने अंतर्राष्ट्रीय वन्य जीव व्यापार संधियों के विकास में सहायता की है। ठीक है, जब से इसकी स्थापना हुई है तब से इसने अंतर्राष्ट्रीय वन्यजीव व्यापार संधियों के विकास में सहायता की है। यह नवीनतम वैश्विक रूप से आवश्यक प्रजाति व्यापार मुद्दों जैसे बाघ के अंगों, अब जो जितने भी जंगली जानवर होते हैं, वन्य प्राणी होते हैं, वो किस प्रकार से उपयोगी लाए जाते हैं, किस प्रकार से उनका व्यापार किया जाता है। जैसे कि बाघ की खाल का व्यापार किया जाता है, हाथी दांत की ज्वेलरी बनती है, गेंडों के सींग उपयोग में लाए जाते हैं, इन सब का व्यापार होता है। तो इन सब के व्यापार पर संसाधनों, विशेषज्ञता और जागरूकता के उत्थान हेतु अपना ध्यान केंद्रित करता है कि हमें इस तरीके से, गलत तरीके से वन्य जीवों का व्यापार या उनके अंगों का व्यापार नहीं करना है।
लकड़ी और मत्स्य उत्पादों, मत्स्य उत्पाद यानी कि मछली के जो प्रोडक्ट हैं जैसी वस्तुओं में बड़ी मात्रा के व्यावसायिक व्यापार पर भी अपना ध्यान देता है और त्वरित परिणामों और नीतिगत सुधारों हेतु इन्हें कार्य से जोड़ा जाता है। ओवरऑल कहा जाए तो वनस्पति में सबसे ज्यादा अवैध व्यापार किसका हो सकता है, इनवैलिड ट्रेड किसका हो सकता है, लकड़ी का हो सकता है, ठीक है। और खास तौर से वो लकड़ी जो सबसे ज्यादा कीमती होती हो वो तो गलत तरीके से बिकेगी ही। दूसरी बात, वन्य प्राणियों का व्यापार कैसे हो सकता है? एक तो सीधा व्यापार भी हो सकता है, और जैसे कि बाघ की खाल हो गई, हाथी के दांत हो गए, गैंडे के सींग हो गए, ठीक है। अगर आप इन सब चीजों का व्यापार करोगे तो सबसे पहले तो आपको इन जानवरों को, इन वन्य प्राणियों को, इन मासूम जानों को आपको मारना पड़ेगा। जब आप इनको मारेंगे और इनकी आवश्यकता, इनके शरीर के अंगों की आवश्यकता आपको पड़ेगी तो क्या होगा, ये प्राणी जो है इनकी जो नस्ल है वो धीरे-धीरे समाप्त हो जाएगी और ये भी पृथ्वी से खत्म हो जाएंगे। आप बताओ, आपने कभी डायनासोर को देखा है क्या? नहीं देखा। बस उसकी इमेज देखी होगी, किताबों में देखी होगी या फिर किसी म्यूजियम में देखी होगी, लेकिन आपने कहीं देखा कि वहां डायनासोर जा रहा है? क्योंकि वो कई वर्षों पहले ही हमारी पृथ्वी से विलुप्त हो चुका है, खो चुका है। उसी को देखते हुए अब और जो आगे आगे जिन प्राणियों को हम वर्तमान में देख रहे हैं वो आगे आने वाले भविष्य में समाप्त ना हो पाए, उनका गलत तरीके से वर्तमान में व्यापार ना हो, ठीक है, उसी को बचाने के लिए, उन्हीं के संरक्षण के लिए TRAFFIC काम कर रहा है। ऑल राइट, TRAFFIC एवं भारत। अब भारत की क्या भूमिका रही है TRAFFIC में, इसको भी जान लेते हैं। तो TRAFFIC वन्य जीव कोष भारत एक प्रोग्राम डिवीजन के रूप में उन्नीस सौ इक्यानवे से काम कर रहा है TRAFFIC के साथ, ठीक है, और यह नई दिल्ली में स्थित है। TRAFFIC वन्य जीव कोष भारत का कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। यह अवैध वन्य जीव व्यापार पर अध्ययन, निगरानी और रोकथाम में सहायता के लिए कि अवैध वन्य जीव व्यापार ना हो पाए, इनवैलिड रूप से वन्य जीवों का व्यापार ना हो पाए, उस पर अध्ययन करता है, निगरानी रखता है, रोकथाम करता है। इसकी सहायता के लिए राष्ट्रीय और राज्य सरकारों यानी कि केंद्र सरकार और हर स्टेट की जो अलग-अलग राज्य सरकार है, स्टेट गवर्नमेंट है, तथा विभिन्न अन्य एजेंसियों के साथ नजदीकी से कार्य कर रहा है। इस प्रकार से TRAFFIC में भारत की भूमिका भी हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। ऑल राइट, तो सारी जानकारी पता हुई आपको TRAFFIC के बारे में कि आखिर ये TRAFFIC होता क्या है।
क्लियर? चलिए तो चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही अगले International Organization के साथ। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान बोर्ड के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English, और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में प्रोवाइड कराए जाते हैं, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.